Good morning students, आज हम धर्ती की आँखे कहानी पढ़ेंगे, इस पार्ट में हम कठिन शब्धार्थ और व्याकरणाम्ष और प्रश्न उत्तर पढ़ेंगे पहले हम पढ़ेंगे कठिन शब्धार्थ कठिन शब्धार्थों में पुरानी, पुरानी का अर्थ है प्राचीन और सपना, सपना का अर्थ है स्वपन, प्रयास का अर्थ है कोशिश, खजाना का अर्थ है धनागार, प्रेरित का अर्थ है प्रेरनाप्रात, एंकरेज्ड, यश का अर्थ है कीर्ती और फेम, शीगर का अर्थ हे तुरंद, क्विक्ली, विलंब का अर्थ हे देर, डिले, आयोजन का अर्थ हे प्रबंध, अरेंज्मेंट, विछली चंचल, कुरुत्रिम उपग्रह, बनावटी उपग्रह, सैटिलाइट, परिक्रमा, गोल घुमना, रोटेशन, अकेला, बिना संगी एलोन, सिंगल जानकारी परिचै, विस्फोट, किसी वस्तुका, फट्ना, एक्स्प्लोजियन, खत्रा, विपत्ती, डेंजर, सावधान, सतर्क, अलोट, जपक्ना, पलग्गिर्न, टुडोस, नजर, दुरुष्टी, सैट अब हम पड़ेंगे विपरीतार्थक शब्द, याने विलोम शब्द, पुराना, नया, सम्मान, अपमान, आसान, कठिन, हसना, रोना, नित्य, अनित्य, बुद्धिमान, बुद्धिहीन, सफल, असफल, पूर्व, पच्छिम, सच, जूट, उन्चा, नीचा अब हम पड़ेंगे वचन बदलिये, खटिनाई के बहुवचन है खटिनाईयां, एक का बहुवचन है अनेक, बात, बातें, तारा, तारें, खत्रा, खत्रे, तैयारी, तैयारियां अब हम पड़ेंगे पर्याईवाची शब्द, राजा, रुप, नरेश, प्रयत्न, कोशिश, आख, नयन, नेत्र, वुरुद्ध, बूढ, युद्ध, रन, किसान, कुरुषक, अध्यपक, शिक्षक, गुरु, आचारिय, नित्य, नित्ध, प्रतिदिन, समुद्र, सागर, मार्ग, रास्ता, पत्थ, धरति, पुरुत्वी, यात्र, ब्रह्मन, या सफर, नजर, दुरुष्टी, उत्चाह, उल्लास, उत्चाव, मेले, पर्व, खेल, क्रीडा, भूमी, जमीन, धरति, धरा, मौसम, रुतु, सपन, स्वपन, अब हम पड़ेंगे उपसर्ग, सफल का उपसर्ग है, स, विचित्र का उपसर्ग है, वी, असफलता का उपसर्ग है, अ, विचलित का उपसर्ग है, वी, प्रच्चे, पुरानी, पुरानी में, यहां पर इस शब्द में, उच्छारन क्या हुआ है, अंत में, इ, यानि, इ है प्रच्चे, सम्मानित, इत, कठिन आसानी, आसान, ई, तैयारी, तैयार, ई, गुणी, गुण, ई, ई, सफल्ता, सफल्ता, सूचित, सूचि, इत, दर्बारी, ई, बुद्धिमान, मान, प्रेरित, इत, सहायता, ता, जानकारी, ई, अब हम पढ़ेंगे वाक्यों में प्रयोग कीजे, पुरानी शब्द को वाक्यों में प्रयोग कीजे, किस तरह करोगे, यह तो पुरानी बात है, या इस तरह भी कह सकते हो, यह तो पुरानी वस्तर है, इस तरह, विलंब, विलंब शब्द को वाक्यों में प्रयोग करने पर स उसके बारे में मुझे कोई जानकारी नहीं मिली। मुहावरे वाले शब्द दिन दुनी रात चोगनी याने खूब उन्नती होना। इस शब्द को हम वाक्यों में प्रयोग करने पर क्या आएगा। तेश वृद्धी होना याने आज भारत देश दिन, दूनी, राज, चोगनी, उन्नती कर रहा है जब हम वाक्यों में प्रयोग करते हैं जो शब्द दिया गया है वाक्यों में प्रयोग करने के लिए उस शब्द का वाक्यों में प्रयोग होना अवश्चक है आराम से बिना परेशानी उस राज में लोग आराम से दिन बिताने लगे मूँ खोलना कुछ कहना लड़का मूँ खोलने लगा लेकिन उसकी मा के इशारे से वह चुप हो गया सपना देखना कलपना करना राजु हमेशा सपना देखता रहता है आनंद लेना मौज मस्ती करना राज्य में सभी आनंद लेते रहते हैं अब हम पड़ेंगे प्रश्णोत्तर पाठ में दिये गए चित्रों के बारे में बात्चीत कीजिए पहले चित्र में एक राजा पलंग पर सो रहा है मदटी चित्रम लो एम उन्दकड राजा पलंग पलंगा ने मन्चम पैना पड़कोनी उन्नाडू और नाव के बारे में सोंच रहा है नाव अंटे पडव गुरिंची आलो चिस्तनाडू दूसरे चित्रमें एक क्रुत्रिम उपगरह दिखाई दे रहा है वेरो का चित्रम लो एम कनपी सुन्दी सैटिलाइट वह क्रुत्रिम उपगरह एक डिश के द्वारा अनुसांदान किया गया है सैटिलाइट स्थेन तो नी संबंध मुंटाय दानी की डिश तो डिश के द्वारा हम दूरदाशन में हजारो किलोमीटर की दूरी पर खेलने वाले क्रिकेट मैच का प्रत्यक्ष प्रसार देख सकते हैं बनम इलो इन्टलो टीवेला चुस्तामो दूरदाशन अनगा टीवेला चुस्तामो डिश केबूल कनेक्षनो लेक अप होते इसलिए रखा गया होगा कि हम अपने शरीर और आसपास को अपने आँखों से देख लेते हैं इपाठानिकी दर्ती की आँखे इंदु वल्ल पेटडम जरींदी अनगा मनमू मना शरीरमू मरियू मना आसपास आसपान चुट्टु पकला आसपास अनगा चुट्टु पकला ये मेते जरूत उन्दो दानि मना कल्लतो चूड़ा गलगाली इसी तरह कृत्रीम उपगर धर्ती की चक्कर काट्टी इलागे कृत्रीम उपगर अनगा सैटिलेट धर्ती की चक्कर अनगा भूमी की चुट्टु थिर्गुतु उन्टुंदी आँखों के समान सब कुछ देख लेते हैं मना मनम कल्ल तो एला आयते मुत्तम प्रपंचानी चूड़ा गलगुतामो अलागे सैटलेर्स कूडा मुत्तम प्रपंचानी प्रपंचम लो एमी जर्गुतुंदो अन्ता चूडम जर्गुतुंदी समुद्र में होने वाले तुफान, धर्ती पर होने वाले तरथरा के विसपोट और मौसम को पहले ही पहचान लेते हैं समुद्रम लो वच्छे तूफान गुरिंची तरवाता भूमेपे जर्गे अनेगा विस्फोटाला गुरिंची तरवाता रुतोला गुरिंची इस हैटलेट सनेवी मनकु थिल्य परस्ताई इसके साथ साथ आनेवाले खत्रों से हमें सावदान कर देथें अन्ते काकुणडा मनकु जिवितमलो जर्ग बोए खत्रों अनगा विलै आलू एवेते ओस्ताय तूफान गानी लेकपोते भूकमपम गानी लेकपोते वर्शाल गुरिंची इवीटी गुरिंची मनकु अलट चेडम जरुतुनिसावदान अनगा अलट चेडम जरुतुन्द नेक्स्ट कोशन राजा की जगा यदी तुम होते तो क्या करते राजु योका स्थानमलो नू उन्टे ये मिचेस्ताओ राजा की जगा यदी मैं होता तो मैं भी राजा की तरह सपने साकार करने के लिए प्रयत्न करता ओकवेला राजु स्थानमलो उकवेला नेनू उन्ट नेनु कुडा ना खलललणू साकारम चैडान की प्रयत्निस्तानू बड़े-बडे वैज्ट्ञानिकों को बुलाकर नय नय तक्नीकों को अपनाता पिदपेद्ध सैंटिस्स लनू पिलिपिन्छी नेनू कोतो-कोत्ता टेक्निस्नी नेनू उपयोगिस्तानू मेरे राज्जुको बाकी राज्जोंके सामने एक आदर्श राज्जुकी तरहा रक्ता ना देशान, ना देशान, नी वेरे देशालम उन्दू, वारिकी उक आधर्शंग, मनмат देशा नीवालू वारू आधरशंग दीज़्कुने वा नेनु ना देशान नी तीच दिदू तानू, इला नेनु उक वेल राजुस्थानम लों ने लो नेनु कुड चेयालाईनि, अ सब थे लोग दिखते ही हैं, कललू अंदरू कंटारू कानी, सब ने तो अच्छे और बुरें दोनों तराके होते हैं, कललू रिंडुरा कालों लोक टीमाँची कललू उंताई, चेडु कललू उंताई, अपने अच्छे सपनों को साकार करने के लिए हर एक मानव को प्रयस्रा करना पड़ता है तने यो कमांची कललनु साकारम चेडान की पूर्ति चेडान की प्रतियोकरू प्रयतनी चाली मुझे भी अपने सपनों को साकारवा पूरा करने में खुब परिश्रम करना चाली है अंदु के अंदु वाल्ला नेनु कुडा ना कललनु साकाराम चेडानी के चाला कस्ट पडाली आतनो विश्वास के साथ रहना चाहिए आतनो विश्वासम तो नेनु कुडा उंडाली कार्य योजना बनाकर लगन से कोशिश करनी चाहिए नेनु प्लानिंग चेसी आ कललनों पूरीं चड़ानी की नेनु प्रयत्नी चाली। समस्याके होने पर विद्वानों से चर्चा करनी चाहिए। अंदुले ये मैना समस्यलों उसते नेनु तेलसिना वारे दोतो आंटे विद्वानांटे आ विश्यानि गुरींची तेलसिना वारे दो नेनु चर्चीन चाली। निराशना होकर वैज्णानिक ढंसे सोंशना चाहिए। इपड़ु निराश चिंदकुंडा आ कललनों पूर्थी चेडानी के आलो चीन चाली। मिलजुलकर काम करते नूतनोत चाह के साथ दो बारा सफल बनाने का प्रयत्नी करना चाहिए। तनोत चाहम तो आ कललनों पूरिंचडानी के प्रयत्नी चली। तभी मैं अपने सपनों को पूरा कर सकुँगा। अपडे ना कललनों नेनू पूर्थी चेगलनू। अगला प्रश्न इस पाट का साराम शप्ने शब्दों में लिखे। एक राजा था उक राजु उन्डे वाडू। वह नित्चि नए सपने देखता था और हुन्ने पूरा करने का प्रयास कर्था था। प्रति रोजु कोतो कोता कललू कने वाडू। तरवाता आ कललनू पूरिन चडानिकी साकारम शब्दों की प्रयास निन्चे वाडू। दरबार के गुनी और बुद्धिमान लोगों को सपने सुना कर उन्हें पूरा करने में उनकी सहायता लेता था। दरबारमलो सभलो आ कललनू विनिपीन चे वाडू। तरवाता आ वी बाटिनी साकारम शब्दों की बुद्धिमान्तुलू तरवता विद्भाम सुलानू पिलिची वारी की चेप्पे वाडू। वारू आव कललनू पूर्ति चे वाडू की सहायता चेसे वारू। असफलता होने पर निराश नहीं होता था। एपड़े ते सक्षेस कालेक पोताडो अपडू निराश चिन्दे वाडू खादू। कमियोंको पूरा करके दोबारा प्रयात्नि कन्नेको प्रेरित करता था। आ कललू पूर्ति चेडमलो कवेला सक्षेस काक पोते अंदुलो एमेती तप्पुलू उन्नायो वाटिनी गुर्तिन्ची मरियोकसारी प्रयात्नि चडानिकी वारिकी सूचनलू इच्छे वाडू। राजा के नाव व्यापार करते समुद्र में हजारो मील दूर जाते थे। राजयोक का पडवलु व्यापारामु निमित्तमै समुद्रमलो कोन्नी वेल किलोमीटर दूरमु वेलेवी। उसका यश फैलाते थे। अतनियोक कीर्ति प्रतिष्टलनु व्यापिंचे वारू। इसके साथ साथ राजा की कटिनाया भी बढ़ गई थी। दीन्तो राजयोक क कष्टालु चाला पेरगी पोयाई। कभी गभी राजाका नाव संकट में होत्तो उसे तुरंत सूष्णा नहीं मिल पाती थी। ओकोक्क सारी एमयेदी वेल किलोमीटर दूरम इल्ले पडवलु उक वेला कष्टालु उन्ना पुडांटे एदे ना कष्टमोच्चिना पु लंबु होता था। सहायम चेडानी की कुडा समयम पट्टे दी। एक दिन राजा चांदनी रात का आनन लेते इस प्रकार सोचता है कि काश में चान तक पहुंच पाता ओकरो जु। चंद्र नी वेन्नेललो तान उनिद्रिस्तु इला आलो चिंचाड़। इला सप्ना कलानु कन्नाड़। नेनु कुडा चंद्र नी पई उन्टे एंध भाव उन्डे दी अनि। तो मैं वहां बैटकर अपने पूरे राज्य को आसानी से देखले दा। उसने विचित्र सप्ना देखा। राजा को लगा। जेसे साचान की दो आँखे हैं। खललो तनकु इला कला उच्छिन्दी। राज चंद माम की रेंडु कल्लुन्ना यन्नट। चान्द अपनी बड़ी बड़ी आँखे से इधहर उदर देख रहा है। चंदुरुडु तनकल्ला तो अटु इटु चूसतु नटु और राजा से होने वाले दुष्परिनामों के बारे में बताकर सहायता बेजने में सावधान करवाया। तरवात आप अतनियोक पडवलकु एदो प्रमातम जरुतु नटु तनकु समा आयना सहायता पडवलकु सहायम चेडा निकी मनशलने पंपींचेंडी अन्नटु अलर्ट चेडु चेसेडु इला चंदुरु। राजा ने सपने में ही चांद को धन्यवाद दिया। राजु आ चंदमाम की कललोने थैंक्स चेप्पैडु। सुबा राजा दर्बारियोंको सपना सुनाया और निराश वेक्त किया। प्रुद्धुना द सभलो दर्बारियों अंटे सभलो उपसीत सभी विद्वाम्स विद्वाम्स लकु तना कला गुरिंची चेप्पी निराश चेंद आडु। एक व्रुद्धु दर्बारियने कहा महराज निराश नहो आपका सपना एक दिन अवश सच होगा। राजुगारु मीरु निराश चेंद कंडी एदोक रोजु मीकला पूर्त्य ओतुंदि आनि चेप्पैडु। कुछ दिनों के बाद सभी लोग चल बसे आकिर्वधिन आही गया। कोणी रोजल तरवाता अंदरु चनि पोयारु कानी इपड़ु आ रोजु राने वच्चिंदी। जब राजा का सपना सच्मु सच होगया आ सायकडों कृत्रीम उपग्रा पृत्वी की परिक्रमा कर रहे हैं। राजुकनट्टे आकललोो सैटिलेट्स कृत्तिम उपग्रहा नागा सैटिलेट्स excellence नी मनमू पंपिच्चाँ उपग्रहालनू इव अन्नी मना भूमी की चुट्टू थिर्गुतू इप्रपंचमलो एमेमी जर्गुतूने अन्नी विश्यालन मना को तेलिय बरस्त नाई ये सचमुझ धर्ती की चक्कर काटती आंखों के सामने सब देख लेते हैं समुद्र में होने वाले तूफान, धर्धी पर होने वाले थरा तरा के विश्पोर्ट और मसम को पहले ही पैचान लेते हैं और आने वाले खत्रों से सावदान कर देते हैं इसेटिलेट्स वाला मनमु जर्गे अन्नी तूफानला गुरिंची, तरवातरुतो ला गुरिंची, इवाटिन अन्निटी गुरिंची मनम तेल्सकोगल गुतुन्नामू, अलर्ट आउतुन्नामू कुडा। अब वे हमारे लिए शिक्षक का कारिय कर रहे हैं। सैटिलेट्स न्नी मना गोका टीचरला पनी चेस्तुनाई। इन उपग्रहों की नजर बड़ी तेश है। सैटिलेट्स ने वीटियोका चूप चाला। ते जनगा एंदन चू सूक्ष्मांगा उन्ना वस्तुलेट्स कुडा चूसी आट्टे कानि पेटता आई। इनसे कोई बाद चिपी नहीं रहती। वीटिवार्ला यवरू दाजको लेरू। सैकडो मील की उँचाई से चित्र खींस्ते है। वेल किलोमीटर दूरम नूँची गूडा इवी चित्रालनू थिया गलव। फोटोस नी थिया गलव। काश आज वह राजा होता तो अपना सपना सच होते देहकर कितना खुश होता। अपने मित्रों को शेर किजेगा और मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चानल को सब्सक्रेब किजेगा। धन्यवाद।